Hello friends, welcome to my channel. कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग अच्छे से ही होंगे। तो एक बार फिर कुछ यूनिक आइडियाज़ आपके लिए लेकर आई हूँ जो आपके काम को बहुत ही आसान बना देगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, कई बार क्या होता है, जब हम अपने घर में चाय वगैरह पीने के लिए कप यूज़ करते हैं ना, तो जेंट्स लोगों की अक्सर ये आदत ही होती है कि वो ऐसे ही रख के इसे छोड़ देते हैं, जिससे इसमें चाय के दाग जम जाते हैं और फिर ये आसानी से निकलती नहीं है। तो इसके लिए आप क्या करिए, जब भी आपके साथ ऐसा हो चाय के दाग सूख जाए इसमें, तो मैंने इसमें से सिर्फ एक एक चुटकी इसमें बेकिंग सोडा डाला है और सिर्फ नॉर्मल पानी ही डाला है। हमने यहाँ कोई स्क्रबर भी यूज़ नहीं किया है। आप देख सकते हैं यहाँ सामने सिर्फ हाथ ही से ये देखिए कितने इजीली सारे चाय के दाग इसमें से निकल जाएंगे। इसमें भी जो पीलापन चढ़े आता है ना चाय का, वो भी बहुत ही आसानी से साफ़ हो जाएगा। अभी आप देखिए, आप ही के सामने मैंने सिर्फ हाथ ही से इसे क्लीन किया है, इसमें कोई भी स्क्रबर यूज़ नहीं किया है। नॉर्मली आप इसे कोई भी डिश वॉश से भी धो सकते हैं, लेकिन बेकिंग सोडा डालने से थोड़ा सा ये होता है कि अंदर से कप में जो पीलापन चढ़ गया है ना, वो बहुत अच्छे से साफ़ हो जाता है और एक शाइन सी चमक आ जाती है आपके कप में। तो इस तरीके से आप भी अपने जो चाय में पीलापन जैसे कि कप में आ जाता है ना चाय का पीलापन, वो बहुत आसानी से क्लीन कर सकते हैं। अभी मैंने यहाँ पे कोई भी स्क्रबर यूज़ नहीं किया है, कोई भी ना ही बर्तन धोने का साबुन यूज़ किया है। और आप देखिए, सिर्फ मैंने एक उंगली ही लगाई है इसमें, कितने अच्छे से हमारे दोनों कप क्लीन हो गए। एक बार मैंने इसे सादा पानी से और धो लिया। अभी आप देखिए कितने अच्छे से इसमें चमक आ गई। जो भी पीला पीलापन था ना चाय का इसके अंदर, वो बहुत ही अच्छे से क्लीन हो जाता है। तो आप भी ट्राई करके ये ज़रूर देखिएगा। I hope ये टिप आपके लिए बहुत काम आए। तो चलिए नेक्स्ट टिप देख लेते हैं। फ्रेंड्स, जैसे कि गर्मियाँ स्टार्ट हो चुकी हैं और बिना पानी के हमारा कोई भी काम नहीं होता है। चाहे हम अपने ऑफिस जाएं, मार्केट जाएं या बाहर किसी भी काम से जाएं, पानी की बोतल हमारे बैग में ज़रूर होनी चाहिए। लेकिन कभी-कभी क्या होता है, अगर पानी की बोतल हमारी इस तरीके से लीक होती रहती है तो वो हमारे बैग के सारे सामान को ख़राब कर देती है। और फिर इस तरीके से बिना पानी के हम बाहर जा भी नहीं सकते क्योंकि गर्मियाँ इतनी है तो थोड़ी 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 में हमें पानी की ज़रूरत पड़ती ही रहती है। तो इसके लिए बहुत ही अच्छा एक आइडिया शेयर कर रही हूँ आपके साथ भी, अगर ये प्रॉब्लम होती है जैसे। तो मैंने यहाँ पे एक बलून लिया है, इसके ऊपर का जो पतला वाला पार्ट होता है उसको मैंने काट के अलग कर दिया है और नीचे का आ, नीचे का जो पार्ट है वो काट के अलग कर दिया। ऊपर का जो चौड़ा वाला पार्ट है वही हमें यूज़ करना है। तो मेरे पास ये चौड़ा वाला पार्ट काट के रखा हुआ था पहले से, क्योंकि मैं इसे यूज़ करती रहती हूँ। फिर बोतल को आपको ऊपर से इस तरीके से बलून से कवर कर देना है। अब आप इसका ढक्कन लगा लीजिए और फिर आपकी बोतल चाहे जितनी भी लीकेज होती है, जब आप इसे बैग में डाल के जाएंगे ना तो ये बिल्कुल भी लीकेज नहीं होगी। जैसे कि आप देख सकते हो, मैंने आपको यहाँ पे बड़ी ज़ोर से हिला के दिखाया, इसमें से बिल्कुल पानी नहीं निकल रहा है। अब आप इस तरीके से अपनी बोतल को बाहर कहीं भी ले जा सकते हैं। आप इसका बलून निकाल कर इसे यूज़ कर लीजिए और फिर वापस से इस तरीके से ढक्कन से इसे कवर कर दीजिए। तो I hope इस तरीके से जब आप इसे यूज़ करेंगे ना तो आपका पानी बिल्कुल भी लीकेज नहीं होगा और ना ही आपका कोई भी सामान ख़राब होगा।
चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। फ्रेंड्स, जब भी हम गैस पे खाना बनाने के लिए कोई गीला बर्तन चढ़ाते हैं ना, तो इस तरीके से इसे चढ़ा देते हैं और गैस को चालू कर देते हैं कि हमारे बर्तन का जो पानी है एक्स्ट्रा वो अच्छे से जल जाए, ताकि फिर हम उसमें तेल यूज़ करें। लेकिन इससे होता क्या है, अगर हम इस तरीके से बर्तन को पानी गैस के ऊपर रखते हैं ना, तो काफ़ी सारी हमारी गैस वेस्ट हो जाती है। आपको क्या करना है, कोई भी बर्तन है उल्टा रख दीजिए इस तरीके से। इससे आपके अंदर का गैस का जो बर्तन का पानी है ना, वो भी बहुत जल्दी सूख जाएगा, आपकी गैस भी कम से कम खर्च होगी। काम तो हम सभी अपने किचन में अच्छे से ही करने की कोशिश करते हैं, लेकिन अगर उसे थोड़े स्मार्ट तरीके से किया जाए तो वो हमारी काफ़ी सारी बचत भी कर जाता है। इसलिए मैं आपको यहाँ सजेस्ट करूँगी, जब भी आप अपने गैस में कोई भी गीला बर्तन रखें ना, तो एक बार उसे उल्टा करके उसका पानी ज़रूर सुखाएँ। इससे आपकी गैस की बचत भी हो जाएगी और आपके समय की भी। तो I hope ये वाला टिप आपको पसंद आया। चलिए नेक्स्ट टिप देख लेते हैं। तो फ्रेंड, जब भी हम रोटियां बनाते हैं ना घर पे, तो हमारा आटा जब भी बच जाता है तो इस तरीके से हम किसी भी बर्तन में उठाकर इसे रख देते हैं ऊपर से ढक्कन से कवर करने के बाद। और फिर आपने देखा ही होगा, जब हम इसे फ्रिज में इसी तरीके से रख दें तो इसके ऊपर का जो आटा होता है ना, बहुत ज़्यादा सूख जाता है, एक पपड़ी सी आ जाती है सूखे आटे की, जिससे क्या होता है फिर हम इसे दोबारा जब यूज़ करते हैं तो वो पूरी पपड़ी हमें निकाल के अलग हटानी पड़ती है। उसमें हमारा आटा भी वेस्ट चला जाता है और आटा भी काफ़ी ज़्यादा सख्त हो जाता है, जिसकी हम रोटियां बनाने पर ना ही उसकी रोटियां मुलायम बनती हैं, फूली फूली बनती है, जिन्हें खाना कोई भी पसंद नहीं करता है। तो इसके लिए एक आपके साथ आइडिया बहुत ही अच्छा शेयर कर रही हूँ, जो आपके आटे को भी नरम रखेगा और रोटियाँ भी फूली फूली ज़रूर बनाएगा। तो इसके लिए आपको क्या करना है, जब भी आप किसी भी बर्तन में आटे को इस तरीके से उठाकर रखते हैं, उसके ऊपर थोड़ा सा आपको रिफाइंड तेल लगा देना है, जैसे कि कुकिंग ऑयल हम जो यूज़ करते हैं वही हमें लगा देना है। और फिर इस तरीके से आप इसे ढक्कन से कवर करके रख दीजिए। जब आप इसे दूसरी बार यूज़ करने के बाद निकालेंगे ना, तो आप देखेंगे कि इसके ऊपर ना ही कोई भी पपड़ी आएगी और ना ही ये सख्त होगा। जब आप इसकी रोटियां बनाएंगे तो रोटियां भी काफ़ी फूली फूली बनेंगी। जैसे कि मैंने आपको दिखाया, फिर मैंने इसको रात में निकाला रोटियां बनाने के लिए, दिन भर ये रखा रहा फ्रिज में। अब ये देखिए काफ़ी सॉफ्ट है, बिल्कुल भी इसके ऊपर सूखे आटे की पपड़ी नहीं लगी। इससे क्या होता है, हमारा आटा काफ़ी सारा वेस्ट हो जाता है, हमें हटाना पड़ता है। और जब आप इसकी रोटियां बनाएंगे ना, तो इसकी रोटियां भी काफ़ी फूली फूली और सॉफ्ट बनती है, जिन्हें खाना हर कोई पसंद करेगा। तो I hope ये वाला टिप आपके बहुत काम आएगा। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। फ्रेंड्स, जैसे कि हमारे घर में इंडिया में तो सभी चाय के शौकीन बहुत ही ज़्यादा होते हैं, सभी के घरों में चाय तो दो टाइम तो ज़रूर बनती ही होगी। लेकिन क्या हम जो चाय की पत्ती यूज़ करते हैं, क्या हमें मालूम है कि जो हम चाय पत्ती यूज़ कर रहे हैं उसमें कोई भी मिलावट नहीं है। फ्रेंड्स, जैसे कि हम सभी जानते हैं, मार्केट में कोई भी प्रोडक्ट आता है, अगर उस चीज़ की शॉर्टेज होने लगे ना तो उस प्रोडक्ट में मिलावट करने शुरू हो जाती है, क्योंकि उन्हें तो कस्टमर की पूर्ति करनी है और अपनी प्रॉफिट भी देखनी है। इसलिए हम कोई भी चीज़ अगर यूज़ कर रहे हैं तो उसको थोड़ा स्मार्ट तरीके से यूज़ करना ज़रूर सीखें। अभी मैं आपको यहाँ पे एक आइडिया शेयर कर रही हूँ कि आप जो चाय की पत्ती यूज़ करते हैं उसको किस तरीके से आप घर पे बड़े आसानी से चेक कर पाएंगे कि बाकी में ये जो चाय की पत्ती है बिना मिलावट वाली हम यूज़ कर रहे हैं। तो अभी देखिए मैंने यहाँ पे एक वाइट कलर के कप में थोड़ा पानी लिया है, कप भर का पानी लिया है ताकि आपको भी आसानी से समझ में आए, और इसमें हमने थोड़ी सी चाय पत्ती डाल दी है। अभी हम क्या करेंगे, एक चम्मच ले लेंगे, चम्मच की हेल्प से इसे पानी में अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो ये देखिए अभी हमने इसे पानी में अच्छे से मिक्स कर दिया और मैं आपको अभी पास से दिखाती हूँ कि इसमें जो कलर आया है बिल्कुल हल्का येलो कलर आया है। अगर आपकी चाय की पत्ती में मिलावट होती ना तो या तो ये हल्का येलो कलर ना होके डार्क रेड सा कलर हो जाता या फिर ब्लैक कलर हो जाता। जैसे कि हम चाय की पत्ती को जब पानी में पकाते हैं तो एक डार्क कलर आने लगता है उसमें, उस तरीके से कलर हो जाता है। तो अभी देखिए इसमें हल्का येलो ही कलर आया है, इसका मतलब हमारी चाय की पत्ती में इसमें मिलावट नहीं है। तो जब भी आप चाय पत्ती लेकर आए ना, पहली बात तो आप पैकेट वाली ही यूज़ करें। कई लोग तो इसे खुली मार्केट से ख़रीद के लेके आते हैं जिसमें मिलावट के चांस बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो इस तरीके से आप एक बार पानी में डाल के चेक कर लीजिए, अगर उसमें डार्क रेड कलर या ब्लैक कलर आ रहा है तो आपकी चाय की पत्ती में हंड्रेड परसेंट मिलावट ज़रूर है, या तो किसी केमिकल की या फिर किसी कलर की। अभी एक तरीका इसको चेक करने का और मैं आपको बता रही हूँ, जैसे कि आप थोड़ी सी चाय पत्ती हाथ में ले लीजिए इस तरीके से और इसमें आप तीन चार बूंद पानी डाल लीजिए। इसे हल्का सा ही गीला करना है, ज़्यादा गीला नहीं करना है ताकि इसमें एक नमी आ जाए, सिर्फ इतना ही गीला करना है। और हम, हम क्या करेंगे, दूसरे हाथ के अंगूठे से इस तरीके से इसे मसल लेंगे। जैसे जैसे आप इसे मलेंगे ना तो अगर इसमें कलर की मिलावट होगी ना तो वो अपने आप ही आपके हाथों पे नज़र आने लगेगा। जैसे कि मेरे हाथ पे कोई भी कलर इसमें नज़र नहीं आ रहा है, आप देख सकते हैं हल्का सा ही येलो कलर निकल रहा है, जैसे कि पानी से निकला था जो वही। अभी देखिए अगर इसमें मिलावट होती तो काफ़ी ज़्यादा कलर हमारे हाथ पे आ जाता। जैसे कि मेरे हाथ में यहाँ मेहंदी लगी है तो आपको शायद इतना समझ में नहीं आ रहा है, अगर आप अपने हाथ में ट्राई करके देखेंगे तो आपको अच्छे से समझ में आएगा। तो इस तरीके से आप अपनी चाय पत्ती को बड़ी आसानी से घर पे ही चेक कर सकते हैं। तो I hope ये वाला आइडिया आपके बहुत काम आएगा। और जब भी आप चाय पत्ती यूज़ करें, चाय बनाने के अगर शौकीन हैं, चाय के शौकीन हैं, तो एक बार चाय की पत्ती को इस तरीके से चेक ज़रूर करें ताकि आपके शरीर को कोई भी हानि ना पहुंचे। अगर कोई भी चीज़ हम खाते हैं, यूज़ करते हैं और अगर उससे हमारे शरीर को हानि पहुंचती है तो ये हमारे शरीर के लिए काफ़ी नुकसानदायक हो सकता है। तो I hope ये वाला आइडिया आपके लिए काफ़ी काम आएगा। आगे से जब भी आप चाय पियेंगे तो आपको ये एक बार ट्राई करके ज़रूर देखना है।
तो चलिए फ्रेंड्स, आज का वीडियो करते हैं यहीं पे एंड। आज का वीडियो आपको ज़रा सा भी पसंद आया हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।